Hello friends, welcome to my channel Pharmacology Concepts by Rajesh Choudhary. In this video I will discuss about the basic detection of elements in the organic compound. Means आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं Organic compounds में जो एलिमेंट्स प्रेजेंट होते हैं, जैसे कि Hydrogen हो, Carbon हो, Oxygen हो, Sulfur हो, Nitrogen हो या अदर चीज़ें हो, तो वो जो प्रेजेंट होते हैं उसको हम कैसे आइडेंटिफाइड कर सकते हैं, कैसे हम उसको डिटेक्ट कर सकते हैं कि उसमें क्या क्या एलिमेंट्स हैं। तो आज हम बात करेंगे basic estimation of the elements in the organic compound. So let's start. तो जैसा कि हम पिछले वीडियो में जो ऑर्गेनिक क्लास की वीडियो थी, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री की वीडियो थी, उसमें हम बात कर चुके हैं कि ऑर्गेनिक केमिस्ट्री और ऑर्गेनिक कंपाउंड्स क्या होते हैं, बेसिक थिंग्स क्या होती हैं उसके। So basically the study of the organic compounds is the organic chemistry. मतलब हम अगर ऑर्गेनिक कंपाउंड्स के प्रॉपर्टी को या उसके फीचर्स को या उसके केमिकल प्रॉपर्टीज़ को या उसके स्ट्रक्चर को हम स्टडी करें तो एक तरीके से वो ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का पार्ट होता है। और वो ऑर्गेनिक कंपाउंड कौन सा है, means the compound has a carbon atom. Means common जो है आपका ऑर्गेनिक कंपाउंड्स में कार्बन एटम होना जरूरी है, पहला क्राइटेरिया है। सेकंड क्राइटेरिया है जो उसमें कार्बन प्रेजेंट होता है उसमें एक यूनिक प्रॉपर्टी होती है जिसको हम बोलते हैं catenation, means ability to bind with the same element. तो वो कहीं ना कहीं कार्बन जो है दूसरे कार्बन से भी बाइंड हो सकता है, चाहे वो सिंगल बॉन्ड हो, डबल बॉन्ड हो या फिर वैरायटी ऑफ लेंथ के हिसाब से भी आपका बॉन्ड हो सकता है। तो उसमें एक डिफरेंट प्रॉपर्टी होती है as compare to the inorganic compound, इसलिए हम उसको ऑर्गेनिक कंपाउंड को और इनऑर्गेनिक कंपाउंड को डिवाइड किए हैं। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे जो भी इसमें कंपाउंड्स में, ऑर्गेनिक कंपाउंड्स में जो एलिमेंट होते हैं उसको हम कैसे डिटेक्ट कर सकते हैं। So first we should know about the basic composition of the organic compounds. जैसे कि हम बात कर चुके हैं जो carbon is the always present, carbon हमेशा होता ही है आपके ऑर्गेनिक कंपाउंड में। सेकेंड है आपका hydrogen. Hydrogen is almost present in the all organic compounds. Maximum बात करें तो 99% चांस है कि आपका हाइड्रोजन उसमें होता ही है। लेकिन बात करें अदर कंपाउंड्स की, जैसे कि आपका एलिमेंट है, अदर एलिमेंट की, जैसे आपका Oxygen है, तो Oxygen कॉमनली प्रेजेंट होता है आपके ऑर्गेनिक कंपाउंड्स में। बात करें हम Nitrogen, Sulfur या हाइड्रोजन की, तो ये लेस कॉमनली प्रेजेंट होता है आपके ऑर्गेनिक कंपाउंड में। बात करें फास्फोरस की, तो वो बहुत ही रेयरली प्रेजेंट होता है आपके इन ऑर्गेनिक कंपाउंड में। तो ये आपके सीरीज हैं, carbon always present, hydrogen almost present, oxygen commonly present, nitrogen, sulphur and halide. Means halide means chloride, fluoride, bromide, iodide. These are the less commonly present and phosphorus is rarely present. Now come to the detection of the elements. First is the hydrogen and carbon. तो अगर किसी भी कंपाउंड में, ऑर्गेनिक कंपाउंड में है तो वो हाइड्रोजन और कार्बन होना लगभग ज़रूरी है। तो अगर उसको हम टेस्ट करना हो तो बेसिक उसका जो टेस्ट प्रोसीजर है वो होता है आपका first is the copper oxide test. तो हम कॉपर ऑक्साइड टेस्ट के थ्रू हम किसी भी कंपाउंड में, किसी भी ऑर्गेनिक कंपाउंड में हाइड्रोजन और Oxygen को डिटेक्ट कर सकते हैं। अगर हमको मालूम नहीं है, कोई कंपाउंड अननोन है, अगर वो ऑर्गेनिक है या नहीं है, उसके लिए हम एक सिंपल प्रोसीजर है कि हम क्योंकि जानते हैं कि ऑर्गेनिक कंपाउंड में कार्बन होना जरूरी है, तो हम फर्स्ट इसका कार्बनिक टेस्ट करेंगे कि कार्बन उसमें है कि नहीं है। तो कार्बन या हाइड्रोजन को हम टेस्ट करने के लिए कॉपर ऑक्साइड टेस्ट यूज़ करते हैं। This is the common test for the hydrogen and carbon. So now come to the discuss about the this procedure. तो अगर copper oxide test की बात करें तो इसमें क्या करते हैं, जो भी Organic compounds हैं जिसमें Carbon या Hydrogen होता है, या हम बात करें अननोन कंपाउंड की और हमको चेक करना है कि उसमें ऑर्गेनिक है या इनऑर्गेनिक है। तो ऑर्गेनिक कब होगा, जब उसमें Carbon होगा। तो उसके लिए हम टेस्ट करते हैं copper oxide test. तो जिसमें क्या करते हैं, हम एक सिंपल टेस्ट ट्यूब पे आपका ऑर्गेनिक कंपाउंड लेते हैं और उसमें हम क्यूप्रिक ऑक्साइड ऐड करते हैं। जो इसका रेशियो है लगभग 1:3 होगा। मीन्स अगर आपका 1 ग्राम Organic कंपाउंड ले रहे हैं तो अप्रॉक्सीमेटली 3 टाइम्स मोर मीन्स 3 ग्राम हम लेंगे क्यूप्रिक ऑक्साइड। उसको हम हीट करेंगे। हीट करने के बाद एक इस टाइप के इंस्ट्रूमेंट से बबल के थ्रू हम उसका जो गैस बनेगा उसको हम आपके दूसरे टेस्ट ट्यूब में जिसमें लाइम वाटर होगा उसमें हम उसको पास करेंगे उस गैस को। तो अगर वो उसमें Carbon हुआ तो कॉपर क्यूप्रिक ऑक्साइड के साथ रिएक्ट करके क्या बनाएगा आपका Carbon डाइऑक्साइड। और Carbon डाइऑक्साइड अगर गैस बनता है तो कहीं ना कहीं इसके थ्रू वो आपका इजीली पास होता है गैस और वो जाता है आपके लाइम वाटर पे। और लाइम वाटर पे पहुंचने के बाद वो रिएक्ट करता है लाइम वाटर पे और वो एक तरीके से मिल्की रंग, मिल्की कलर प्रोड्यूस करता है आपके लाइम वाटर पे, जो कि ट्रांसपेरेंट होता है वो फिर आपका मिल्की प्रोड्यूस होता है। अगर मिल्की कलर प्रोड्यूस हुआ मीन्स उस कंपाउंड में Carbon है, मीन्स वो आपका Organic कंपाउंड है। अगर बात करें हम Hydrogen की तो सेम टेस्ट है। तो अगर इसी कंपाउंड में अगर Hydrogen भी है तो कहीं ना कहीं वो इससे रिएक्ट करके मीन्स क्यूप्रिक ऑक्साइड से रिएक्ट करके आपका वाटर बनाएगा, H2O बनाएगा, वाटर बनाएगा। तो कहीं ना कहीं इस पॉइंट पे वो ड्रॉपलेट के रूप में कंडेंस होगा, जिसको हम बोलते हैं वाटर। अब ये चेक करने के लिए कि वो वाटर है कि नहीं है, उसमें हम क्या करते हैं, उस वाटर को निकाल के हम दूसरे टेस्ट ट्यूब में anhydrous copper sulphate उसमें ऐड करते हैं, जो कि एनहाइड्रस कॉपर सल्फेट का जो नॉर्मल कलर है वो वाइट होता है, वो आपका वाटर साथ रिएक्ट करके क्या क्या बनाएगा, हाइड्रेटेड कॉपर सल्फेट। और जो हाइड्रेटेड कॉपर सल्फेट है वो एक तरीके से ब्लू रंग होता है, इसलिए आपका ये वाटर साथ रिएक्ट करके क्या बनाएगा, हाइड्रेटेड कॉपर सल्फेट जिससे ब्लू इन कलर, तो वो ब्लू कलर में होता है। अगर रंग उसका ब्लू हुआ इसका मतलब उस कंपाउंड में आपका Hydrogen भी है। तो इस तरीके से हम copper oxide test की मदद से आपका किसी भी अननोन कंपाउंड को Organic कंपाउंड है या इनऑर्गेनिक कंपाउंड है हम चेक कर सकते हैं। अगर उसमें Carbon हुआ तो CO2 बनेगा और Hydrogen हुआ तो वो वाटर बनेगा। और हम इस वाटर को भी चेक कर सकते हैं by the help of anhydrous copper sulphate and carbon dioxide को चेक कर सकते हैं by the help of lime water. So this is the basic procedure of the copper oxide test. Now come to the detection of oxygen. Means उस Organic कंपाउंड में अगर Oxygen भी हुआ तो हम उसको किस तरीके से टेस्ट कर सकते हैं। तो first test is the water test. Means अगर हम उसी Organic कंपाउंड को टेस्ट ट्यूब में लेके हीट करेंगे तो जाहिर सी बात है उसमें आपका वाटर ड्रॉपलेट प्रोड्यूस होगा। फिर हम उस वाटर ड्रॉपलेट को हम चेक कर सकते हैं कि वो वाटर है कि नहीं है by this procedure, this common procedure, इस तरह से कर सकते हैं। लेकिन अगर उस पर ये जो आपका प्रोसीजर है हम फॉलो करेंगे, अगर वो नेगेटिव रिजल्ट हुआ इसका मतलब ये नहीं है कि उसमें Oxygen नहीं हो सकता। कई बार जो Oxygen है वो हाइड्रोक्सिल, कार्बोनिल, एसिडिक या नाइट्रो फॉर्म में भी होता है। तो उसके लिए अलग से स्पेसिफिक टेस्ट हैं, उसके थ्रू भी हम क्रॉस चेक करते हैं कि उसमें Oxygen है कि नहीं। तो इस तरीके से हम किसी भी Organic कंपाउंड में Oxygen है कि नहीं उसको हम चेक कर सकते हैं by the help of water test in other specific test for the oxygen. Now come to the detection of nitrogen element in the organic compound. Means अगर Organic कंपाउंड में Nitrogen भी है तो उसको हम कैसे डिटेक्ट कर सकते हैं। So by this procedure means first is the sodium soda lime test. तो सोडा लाइम टेस्ट के थ्रू हम किसी भी Organic कंपाउंड में Nitrogen के प्रेजेंस को हम चेक कर सकते हैं। And in this procedure we check the aroma of ammonia. Means aroma of ammonia को हम चेक करते हैं कि उसमें आपका जो अमोनिया का जो गंध है वो आ रहा है कि नहीं आ रहा है। सो हम इस चीज़ को हम समझते हैं बाय the reaction. तो बात करें हम Organic कंपाउंड की, जिसमें अगर Nitrogen कंपाउंड होगा तो उस Organic कंपाउंड को 1:2 में, मीन्स 1 रेशियो मतलब 1 ग्राम अगर हम Organic कंपाउंड ले रहे हैं तो 2 ग्राम हम लेंगे soda lime, means NaOH means sodium hydroxide plus calcium oxide. तो ये जो मिक्सचर है वो एक तरह से सोडा लाइम है। सोडा लाइम के साथ रिएक्ट कर करके वो जो आपका अमोनिया गैस प्रोड्यूस करेगा और वो इवॉल्व होगा, उसको हम गंध के हिसाब से, उसके जो एरोमा है उसके हिसाब से हम डिटेक्ट कर सकते हैं। This is the first procedure of the detection of nitrogen. Now come to the Lassaigne's test. Second is the Lassaigne's test, which also known as the sodium test or Lassaigne's extract or sodium extract test. So this is the most common test or most common procedure for the detection of various element which present in the organic compounds like nitrogen, like sulfur, like halides means chloride, fluoride और bromide. तो बात करें हम Lassaigne's test के या Lassaigne's extract के, तो ये कॉमन प्रोसीजर है जिसकी मदद से हम किसी भी Organic कंपाउंड्स में, चाहे Nitrogen हो, चाहे आपका Sulfur हो, चाहे आपका Halide हो, उसको हम इजीली डिटेक्ट कर सकते हैं। तो पहले हम समझते हैं कि Lassaigne's extract या Lassaigne's Test क्या है या सोडियम एक्सट्रैक्ट क्या है। तो बेसिकली हम इसमें एक टेस्ट ट्यूब, Lassaigne's tube बोलते हैं, उसमें हम एक तरीके से सोडियम एलिमेंट है, सोडियम एलिमेंट को हम, मेटल को हम लेते हैं, उसको ड्राई करके ले लेते हैं, फिर उसमें Organic कंपाउंड्स को पिंच करते हैं और उसको हीट करते हैं, ब्लड रेड हीट करते हैं। हीट होने के बाद उसको हम एक तरीके से डिस्टिल वाटर में ब्रेक करते हैं। ब्रेक करने के बाद उसको दोबारा हीट करते हैं बॉइलिंग तक, उसके बाद उसको फिल्टर कर देते हैं। फिल्टर करने के बाद जो भी फिल्ट्रेट होगा वो एक तरीके से Lassaigne's extract होगा या फिर उसको हम सोडियम एक्सट्रैक्ट भी बोल सकते हैं। और वो sodium extract basically alkaline nature का होता है, उसमें क्योंकि ऑलरेडी सोडियम हाईली अमाउंट में है तो सोडियम जो है उस वाटर में प्रेजेंस होने वाले हाइड्रोक्साइड आयन के साथ में रिएक्ट करता है और बनाता है आपका सोडियम हाइड्रोक्साइड। तो पहले हम समझते हैं one by one by the different procedures या डिफरेंट रिएक्शंस। सो फर्स्ट बात करें तो हम sodium react with the carbon and nitrogen, क्योंकि वो Organic कंपाउंड है, मीन्स उसमें Carbon होना जरूरी है। अगर उसमें Nitrogen भी है तो एक तरीके से वो सोडियम Carbon और Nitrogen से रिएक्ट करके क्या बनाएगा आपका सोडियम साइनाइड, ठीक है। एंड सोडियम साइनाइड जो है, जो कि आपके लसाइन एक्सट्रैक्ट में प्रेजेंस है, मीन्स सोडियम एक्सट्रैक्ट में प्रेजेंस है। तो खासकर ये जो नेक्स्ट है आपका सोडियम हाइड्रोक्साइड जो ऑलरेडी उस लसाइन एक्सट्रैक्ट में मौजूद है, अगर उसकी बेसिसिटी कम होती है उसको हम एडिशनली सोडियम हाइड्रोक्साइड ऐड कर सकते हैं। और उस सोडियम हाइड्रोक्साइड जो है फर्दर फिर आपका फेरस सल्फेट से हम ऐड कराते हैं, मीन्स उस ट्यूब में लसाइन एक्सट्रैक्ट को लेने के बाद हम फेरस सल्फेट उसमें ऐड करते हैं और फेरस सल्फेट ऐड करने के बाद हम उसको हीट करते हैं। हीट करने के बाद उसमें एक कंपाउंड बनता है, वो होता है आपका फेरस हाइड्रोक्साइड। और इस फेरस हाइड्रोक्साइड को जो है नेक्स्ट हम उस कंपाउंड में जो आपका NaCN है उससे रिएक्ट करता है और वो बनाता है आपका सोडियम फेरोसाइनाइड। तो ये सोडियम फेरोसाइनाइड बनता है। फिर वो जो आपका मिक्सचर है वो कूल करने के बाद जिसमें सोडियम फेरोसाइनाइड बना होता है उसमें हम फिर कुछ ड्रॉप जो है आपके फेरिक क्लोराइड का ऐड करते हैं with the presence of acidic media, means in the presence of HCl। तो उसमें HCl डालने के बाद हम उसमें फेरिक क्लोराइड ऐड करते हैं, उससे कंपाउंड बनता है जो होता है आपका फेरिक फेरोसाइनाइड, जिसको हम पर्शियन ब्लू भी बोल सकते हैं क्योंकि इसका रंग ही आपका पर्शियन ब्लू कलर प्रोड्यूस होता है। और जो आपका एसिडिक मीडिया हम इसलिए देते हैं ताकि जो आपका फेरस हाइड्रोक्साइड का जो कुछ फेरस सल्फेट का जो कुछ कलर बनता है ग्रीन कलर, वो भी डिसॉल्व हो सके और हमको एक कम्प्लीटली पर्शियन ब्लू कलर का एक प्रेसिपिटेट मिले, एक आउटपुट मिले। तो इस तरीके से हम किसी भी कंपाउंड्स में, Organic compounds में सोडियम हो उसको हम डिटेक्ट कर सकते हैं। So this is the basic procedure for the detection of nitrogen element, ठीक है। तो ये कॉमन प्रोसीजर है किसी भी कंपाउंड के लिए, Nitrogen के लिए, कि हम उसको इस तरीके से डिटेक्ट कर सकते हैं। And second is the detection of sulphur. तो बात करें हम अगर डिटेक्शन ऑफ Sulfur की, तो Sulfur में भी हम एक तरीके से लसाइन एक्सट्रैक्ट बनाते हैं। मीन्स हम एक टेस्ट ट्यूब में या लसाइन ट्यूब में हम सोडियम लेते हैं, सोडियम लेने के बाद उसमें Organic कंपाउंड को मिक्स करते हैं, उसको फिर हम हीट करते हैं, हीट करने के बाद उसको आपके डिस्टिल वाटर पे हम उसको ब्रेक करते हैं, ब्रेक करने के बाद उसको हीट करते हैं, हीट करने के बाद उसको हम फिल्टर करते हैं। जो फिल्ट्रेट होगा वो एक तरीके से सोडियम एक्सट्रैक्ट या फिर लसाइन एक्सट्रैक्ट होगा, जिसमें आपका जो सोडियम के साथ में जो Organic कंपाउंड है वो उसमें रिएक्शन करेगा। जैसे कि हम बात किए थे पहले वाले में Nitrogen में, तो उसमें सोडियम साइनाइड बना था। तो इस केस में आपका जो सोडियम है वो, क्योंकि उसमें ऑलरेडी अगर Carbon है या फिर Nitrogen है तो उसमें आपका Sulfur भी है, तो एक तरीके से सोडियम सल्फोसाइनाइड बनेगा, NaCNS means sodium sulphocyanide बनेगा, जो कि आपके ऑलरेडी लसाइन एक्सट्रैक्ट में मौजूद होगा। और फिर वो लसाइन एक्सट्रैक्ट को हम लेके एक टेस्ट ट्यूब पे उसमें हम कुछ फेरिक क्लोराइड की ड्रॉप डालेंगे। तो फेरिक क्लोराइड ड्रॉप डालने के बाद उसमें कंपाउंड बनेगा, वो है आपका ferric sulphocyanide. This is ferric sulphocyanide formula, Fe in bracket CNS in bracket whole 3। तो this is the formula of ferric Sulphocyanide and which is a blood red in colour. तो ब्लड रेड का कलर प्रोड्यूस हो रहा है फेरिक क्लोराइड डालने के बाद, तो हम उसमें ये बोल सकते हैं कि उस कंपाउंड में नाइट्रोजन के साथ साथ आपका Sulfur भी मौजूद है। लेकिन बात करें हम केवल Sulfur की, तो केवल Sulfur को भी अगर हम Lassaigne's extract से भी चेक कर सकते हैं। जैसे कि बात करें सेम प्रोसीजर के थ्रू, अगर उसमें केवल Sulfur हो तो वो सोडियम के साथ Sulfur रिएक्ट करके क्या होता है आपका सोडियम सल्फाइड। सोडियम सल्फाइड बनने के बाद उसको हम दो अलग बार में डाउट कर सकते हैं। अगर हम एक पार्ट को या एक टेस्ट ट्यूब में थोड़ा सा Lassaigne's extract लें, उसमें अगर हम सोडियम नाइट्रोप्रोसाइड ऐड करें, उसे रेड कराएं, तो एक तरीके से डीप वायलेट कलर प्रोड्यूस होगा, जिससे कि हम ये बोल सकते हैं कि उस पर आपका Sulfur है। या फिर उसको हम एसिटिक एसिड मीडिया पे ऐड कर करके थोड़ा सा उसमें हम लेड स्टेट मिक्सचर, लेड स्टेट इसमें रेड कराएं, तो वो आपका सोडियम सल्फाइड लेड स्टेट के साथ रेड करके क्या बनाएगा आपका PbS means lead sulphide, जो कि आपका ब्लैक कलर का होता है, मीन्स ब्लैक प्रेसिपिटेट उसमें आउट होता है, बनता है। तो अगर ब्लैक प्रेसिपिटेट बना in presence of lead acetate by the sodium sulphide means sulphur is the present in this compound. तो हम Organic कंपाउंड के अलावा इनऑर्गेनिक कंपाउंड में भी जो Sulfur है उसको हम टेस्ट कर सकते हैं बाय the Lassagne extract. लेकिन हम Lassaigne's extract के साथ साथ Lassaigne's extract में भी हम जो Halide हैं, चाहे क्लोराइड हो, फ्लोराइड हो या ब्रोमाइड हो, उसको भी हम चेक कर सकते हैं with the help of Lassagne extract, which is also discuss in this class. So if you want to take a note, please take a screenshot. Then I will discuss the detection of halide in the next few times. So now come to the detection of halide. Halide means जितने भी आपके क्लोराइड है या फ्लोराइड है या आयोडीन है, ब्रोमाइड है, उसको हम Halide कंपाउंड भी बोलते हैं। तो उसको भी एक तरीके से हम Lassaigne's extract से भी उसको हम आइडेंटिफाइड कर सकते हैं। तो अगर उसमें Lassaigne's extract बनाएं तो बात करें हम सोडियम की, तो सोडियम उस Halide से मतलब क्लोराइड से रिएक्ट करेगा, क्या बनाएगा आपका NaCl। अगर ब्रोमीन हो तो बनाएगा आपका सोडियम ब्रोमाइड, और अगर आपका आयोडीन हो तो बनाएगा आपका सोडियम आयोडाइड। तो ये सोडियम आयोडाइड या जितने जितने भी Lassaigne's extract है उसमें हम एसिडिफाई करेंगे with the help of nitric acid. Nitric acid के साथ हमने उसको हम डाइल्यूट नाइट्रिक एसिड के साथ में हमने उसको एसिडिफाई किया, फिर उसमें हम सिल्वर नाइट्रेट इसमें ऐड करते हैं। वो सिल्वर नाइट्रेट के साथ रिएक्ट कर करके अगर उसमें NaCl हो तो उसमें आपका क्या बनाएगा silver chloride, and it is a white precipitate and that is dissolve और completely soluble in the ammonia. अगर कम्प्लीटली सॉल्युबल हो गया और वाइट प्रेसिपिटेट बना तो एक तरीके से उसमें क्लोराइड एलिमेंट मौजूद हैं। अगर बात करें हम ब्रोमाइड की, अगर उसमें ब्रोमाइड है मतलब सोडियम ब्रोमाइड बना हुआ है Lassaigne's extract में, तो वो कहीं ना कहीं आपके सिल्वर नाइट्रेट से रिएक्ट करके क्या बनाएगा आपका AgBr means silver bromide, जो कि आपका येलो प्रेसिपिटेट कलर का होता है, येलो कलर का होता है, और वो कहीं ना कहीं आपका स्प्रेंजली सोल्युबल होता है आपके अमोनिया में, मतलब वो कंप्लीटली डिजॉल्व नहीं होता, कुछ हद तक वो डिजॉल्व हो जाता है आपके अमोनिया में। तो वो एक तरीके से आपका उस कंपाउंड में ब्रोमाइड होगा। अगर उसमें आपका आयोडीन हो, मीन्स अगर वो आपका जो Lassaigne's extract है उसमें सोडियम आयोडाइड मौजूद हो, तो कहीं ना कहीं आपके क्या क्या बनाएगा लास्ट में सिल्वर आयोडाइड, जो कि जो भी आपका येलो प्रेसिपिटेट कलर में होता है। और वो जो येलो प्रेसिपिटेट है वो कम्प्लीटली इनसॉल्युबल होगा आपके अमोनिया में। अगर वो इनसॉल्युबल हुआ तो उसमें उसका मतलब ये है कि उस Lassaigne's extract पे आपका उस कंपाउंड में आपका आयोडीन मौजूद है। तो इस तरीके से हम किसी भी एलिमेंट को, चाहे वो हेलाइड को हो या Sulfur को हो या फिर आपका Nitrogen को हो या फिर Carbon को हो या Oxygen को हो, वो इस प्रोसीजर के थ्रू हम टेस्ट कर सकते हैं। So this is the basic procedure और test of the detection of the various elements in the present in organic compounds. So if you want to note, please take a screenshot, and thank you for watching my videos. Thank you.